हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी लोग? आशा करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे और पढ़ाई लिखाई भी आप लोगों की अच्छे से चल रही होगी। जैसे कि आपको पता, डेली जो शाम के टाइम सात एम पर, सात पी एम पर सॉरी, तो प्रैक्टिस सेट चल रहा है मैथ का, ठीक है। और वो आपको धीरे धीरे जो लोग जुड़े हुए हैं उनको धीरे धीरे उन चीज़ों के जो सब, जो टॉपिक वाइज जो सिलेबस कवर कर रहे हैं उनको बहुत फ़ायदा मिल रहा होगा, क्योंकि डेली क्लास चलती है, डेली के क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, जिस आधार पर वो घर पर भी तैयारी कर रहे होंगे तो उनको बहुत मज़ा आ रहा होगा सवाल निकालने पे, ठीक है। तो अभी तक दो तीन क्लास हुई है जिसमें अभी तक सिर्फ उनतीस ही सवाल हो पाए, ठीक है। तो आज तीसवां सवाल है जी, तीस सवाल से हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। पहले बिना देरी के क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं जी। देखिए क्वेश्चन नंबर तीस, क्वेश्चन नंबर तीस में क्या है, देखिए वो कह रहा है एक जग में शराब और एक जग में जी, एक जग में शराब और पानी का अनुपात, शराब था और पानी, देखिए शराब और पानी, शराब और पानी का अनुपात कितना है जी, तीन अनुपात एक। शराब और पानी का अनुपात तीन अनुपात एक है। मिश्रण का कितना भाग निकालकर उतना पानी मिला दिया जाए। देखिए ये कह रहा कि मिश्रण का कितना भाग निकालकर, मिश्रण का कितना भाग निकालकर, इसका मतलब मिश्रण में शराब और पानी दोनों मिला निकलेंगे, कितना भाग निकालकर उतना ही भाग पानी मिला दिया जाए। इसका मतलब कितना मिला रहे हैं, पानी मिला रहा तो जीरो अनुपात एक कर लिया, और जिससे कि शराब और पानी का अनुपात एक अनुपात एक हो जाए, नया अनुपात ये हो गया जी, ठीक है। अब इसका टेक्निक क्या है जी, आप इन दोनों को ऐड करिए और इन दोनों को ऐड करिए और इन दोनों को ऐड करिए, ठीक है। जब ऐड करोगे उसके बाद इन दोनों का एलसीएम लीजिए, एलसीएम कितना आ जाएगा, चार। अब मेरी बात समझना, चार से एक बार, एक से चार बार और दो से दो बार। अब देखिए या तो आप इधर से लगा लीजिए सवाल को, यदि हम इधर से लगाते हैं शराब से तो हम क्या करेंगे जी, इसकी चार की गुणा मतलब इस तीन की एक में गुणा कर लेंगे, जीरो की चार में करेंगे तो जीरो और एक की कर लेंगे दो में तो दो आ गया। तो यहाँ पर क्या आएगा जी, अंत ये एलिगेशन लगा दिया, जीरो और दो का अंतर दो और यहाँ पर एक, इसका मतलब ये शराब और पानी का दो अनुपात एक आया। अब वो कह रहा कि इसमें कितना पानी मिलाया जाए, उतना ही पानी मिला दिया जाता है, मिश्रण का कितना भाग निकालकर उतना ही पानी मिला दिया जाता है। तो पानी की मात्रा कितनी है जी, शराब और पानी ये कितना जी, एक एक, तो हम कह देंगे टोटल एक भाग वन बाई थ्री, तो वन बाई थ्री इसका आंसर हो जाएगा कि शराब का एक बटे तीन भाग निकाला गया था, क्योंकि जो निकाला गया था, ठीक है, वो ये है, पानी उतना ही पानी मिला दिया गया था, एक भाग इसके, ठीक है। या इधर की साइड से लगाते थे, आप किसी भी साइड से लगा दो, आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। उसके बाद आइए जी नेक्स्ट सवाल पर।
देखिए क्वेश्चन नंबर इकतीस, क्वेश्चन नंबर इकतीस में क्या है, एक व्यक्ति अपनी मासिक आय का कुछ भाग खर्च करता तथा कुछ भाग बचाता। एक व्यक्ति की खर्च और बचत का अनुपात इतना, यदि कुल आय इतनी। देखो जी, खर्च और बचत का अनुपात दिया हुआ, खर्च और बचत का अनुपात। देखो खर्च कितना है जी 26 और बचत कितना है जी 3। खर्च अगर बचत, अगर खर्च और बचत दोनों को जोड़ दिया जाए तो वो क्या निकल कर आ जाएगी, वो आय निकल कर आ जाएगी जी। आय उनतीस आय निकल कर आई, जबकि उसने कितना कहा जी, ये है जी बहत्तर सौ पचास रुपये उसकी टोटल आय। खर्च अगर बचत को जोड़ दिया जाए तो टोटल आय निकल कर आएगी। अब ये देखिए पच्चीस निम्मा दो सौ पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास और बाईस, ये कितना हो जाएगा जी, ये, ये पच्चीस बार गया, इसका मतलब एक बराबर दो सौ पचास के आया। वो पूछ क्या रहा, वो कह रहा उसकी बचत ज्ञात कीजिए। तो बचत कितना जी तीन, तो तीन भाग बराबर यदि हम करेंगे तो ये कितना हो जाएगा पच्चीस, दो सौ पचास का तीन गुना जी सात सौ पचास। तो सात सौ पचास रुपये क्या है जी, उसकी बचत निकल कर आई। ठीक है, खर्च और बचत का अनुपात दिया हुआ है, यदि खर्च और बचत को दोनों को जोड़ दिया जाता उनतीस, वो कह रहा बहत्तर सौ पचास, तो एक का मान दो सौ पचास, तो तीन का मान किसके बराबर हो जाएगा जी सात सौ पचास के। उसके बाद आइए जी नेक्स्ट सवाल पर, बत्तीस, दो सौ पच्चीस की एक धनराशि है जो एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसों के सिक्कों के रूप में है। यदि सिक्कों की संख्या इतनी तो एक रुपये के सिक्कों की संख्या बताइए। देखिए इसमें कहा कि एक रुपये और पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्कों के रूप में है। ये जो 250 की धनराशि इतने सिक्कों के रूप में है, ये है जी सिक्के। तो अब इसने सिक्कों की संख्या भी दी है, सिक्कों का सिक्कों का संख्या किस अनुपात में दी है ये जी, ये है जी आठ, पांच और तीन। अब समझिए मेरी बात, टोटल धनराशि कितनी है जी, टोटल धनराशि जो है वो कितनी दी हुई है जी दो सौ पच्चीस रुपये, दो सौ पच्चीस रुपये। अब ध्यान से समझो कि यदि एक रुपए के आठ सिक्के होते तो कितने रुपए हो जाते जी, आठ रुपए। कितने रुपए हो जाते, आठ रुपए। और पचास पैसे के पांच सिक्के होते, पचास पैसे के पांच सिक्के होते तो कितने हो जाते जी, ढाई रुपए, दो दशमलव पांच रुपए। और पच्चीस पैसे के तीन सिक्के होते तो कितने हो जाते, पॉइंट सेवन फाइव रुपए या पिछहत्तर पैसे। जब हम इनको जोड़ेंगे ये कितना हो जाएगा जी, आठ दो दस, दस दशमलव पाँच हो गया और पॉइंट सेवन फाइव इसमें ऐड कर देंगे तो ये कितना आएगा जी, ग्यारह दशमलव दो पाँच। ग्यारह दशमलव दो पाँच क्या है जी, टोटल धनराशि निकल कर आई ग्यारह दशमलव दो पाँच। और जबकि सवाल में कहा है ये हो गया।
ठीक है, अब क्या करेंगे, अब मेरी बात ध्यान से समझिए। यदि हम इस पॉइंट को हटा दें, इस पॉइंट को हटा दें, या तो साढ़े ये सवा ग्यारह का दुगना कितना हो जाएगा, इस तरीके से करिए, पॉइंट हटाया, दो जीरो सामने लगाई। अब देखिए 1125 का दुगना कितना हो जाएगा, 2250, तो एक की वैल्यू किसके बराबर आई, 10 के निकल कर। पूछ क्या रहा, वो पूछ रहा कि एक रुपए के सिक्कों की संख्या, एक रुपए के सिक्के कितने हैं जी, वो हैं जी आठ, एक बराबर दस के, तो आठ बराबर किसके कर देंगे जी, अस्सी के, तो अस्सी सिक्के किसके निकल कर आए, वो एक रुपए के निकल कर आए। ठीक है, एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे के रूप में है जी कौन, दो सौ पचास रुपए की धनराशि। सिक्कों का अनुपात दे रखा है, यदि आठ सिक्के एक रुपए के होते तो आठ रुपए, पांच सिक्के पचास पैसे के होते ढाई रुपए, तीन सिक्के पच्चीस पैसे के होते पॉइंट सेवन फाइव, टोटल मिलाकर ग्यारह दशमलव दो पांच रुपए, वो क्या रहा गया दो सौ पच्चीस। एक की वैल्यू करी दस और आठ की वैल्यू करी अस्सी। ठीक है, उसके बाद आइए नेक्स्ट सवाल तैतीस। तैतीस में क्या है, देखिए तैतीस अनुपात में विभाजित किया गया, यदि P और Q का कुल हिस्सा R के हिस्से के बराबर है, P और Q का कुल हिस्सा R के हिस्से के बराबर है, P और Q का जी कुल हिस्सा जो है वो R के हिस्से के बराबर है, तो P और Q के हिस्सों का अंतर बताइए। तो ये कह रहा P और Q के हिस्सों का अंतर बताइए, P और Q के हिस्सों का अंतर बताइए। तो ऐसा सवाल नहीं हो सकता, ये जी इंफॉर्मेशन मतलब ये जो ना कम दी हुई है, ये क्या लिखेंगे आंकड़े अपर्याप्त, आंकड़े अपर्याप्त, इसकी पूरी बातें नहीं दी गई है, तो यहां से इसका मान नहीं निकल सकता। क्वेश्चन नंबर चौंतीस पर आइए। देखिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस में क्या है, यदि ए बी का अनुपात दे रखा, बी और सी का दे रखा जी, और सी और डी का दे रखा, ये कह रहा ए और डी का। जब भी ए और डी की बात की जाए तो मैंने आपको बताया था कि आप इस सब की गुणा कर दीजिए, जैसे ए बाई बी, बी बटे सी और सी बटे डी, जब इनकी गुणा करेंगे तो देखिए ये कितना आ जाएगा जी, तीन बाई चार multiply five by seven multiply eight by nine. तो ये देखो बी से बी कट जाएगा, सी से सी कट जाएगा, तो ए बटे डी बचा, और ये किसके बराबर है, आप यहाँ से देखिए तीन से हम कर देंगे जी, ये कितनी बार जाएगा, तीन बार, और ये चार से दो बार काट देंगे तो कितना बचेगा, दस बटे इक्कीस, दस बटे इक्कीस आया, या हम इसी को कह सकते हैं कि दस अनुपात इक्कीस हमारा क्या हुआ जी, आंसर हुआ। दस अनुपात इक्कीस क्या हुआ जी, हमारा आंसर हुआ। जब भी फर्स्ट और लास्ट की बात की जाए आपको क्या करना है जी, गुणा कर देनी है, सीधा गुणा कर देनी है। तो ये कितना आया जी, दस अनुपात इक्कीस आया, दस अनुपात इक्कीस आया। ठीक है, उसके बाद आइए जी पैंतीस। देखिए पैंतीस में क्या है, देखिए पैंतीस, चौरानवे को दो भागों में इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि पहले भाग का एक बटे पांचवा भाग और दूसरे भाग का एक बटे आठवां भाग तीन अनुपात चार में है। तो पहला भाग ज्ञात कीजिए। ठीक है, उसने कहा कि पहले भाग का दो भाग थे जी, ए और बी के रूप में ले लेते हैं कि पहले भाग का एक बटे पांचवा भाग और जो दूसरे भाग का एक बटे आठवां भाग किसके बराबर है जी, वो है जी तीन अनुपात चार के बराबर, तीन अनुपात चार के। तो आप मेरी बात ध्यान से समझिए, यहाँ ए अनुपात बी कैसे निकालते हैं इस कंडीशन में। इस वाले पांच की गुणा यहाँ पर कर देंगे पंद्रह और इस वाले आठ की गुणा कहाँ कर देंगे, ये हो जाएगा बत्तीस। अब उसने टोटल धनराशि कितनी दी है जी, चौरानवे। तो हम क्या करेंगे, पंद्रह और बत्तीस को जोड़ेंगे सैंतालीस, किसके बराबर करेंगे जी, चौरानवे के। तो यहाँ से एक भाग किसके बराबर आया, दो के। पूछ क्या रहा, पहला भाग बताइए, पहला भाग कितना जी, पंद्रह, तो पंद्रह की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पंद्रह दूनी तीस। तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा जी तीस। ठीक है, कि ए बटे पांच अनुपात बी बटे आठ बराबर किसके, तीन अनुपात चार के, इस पांच की इसके साथ और आठ की चार के साथ गुणा करी, अनुपात आया पंद्रह और बत्तीस, दोनों को जोड़ा सैंतालीस, जबकि सवाल में कह रहा चौरानवे, एक भाग दो के, तो पंद्रह किसके बराबर जी, तीस के बराबर। उसके बाद आइए छत्तीस पर। देखिए छत्तीस में क्या करेंगे, यदि ए और बी और सी इस तरीके से दे रखे हैं तब ए सी और बी डी का मान बताइए, ए सी और बी डी का मान बताना जी, ए सी और बी डी का। अब मेरी बात ध्यान से समझिए, देखो ए की वैल्यू कितनी है, ए बराबर किसके है जी, पांच के, तो पांच हमने यहाँ लिखा। सी बराबर किसके है जी, सी बराबर है टू ए के, या फिर ऐसा कर लीजिए टू ए किसके है, जब ए की वैल्यू पांच है तो ये हो जाएगा दस अनुपात बी की जगह सात है तो ये हो जाएगा इक्कीस, तो हम करेंगे दस और नीचे हो जाएगा बी की वैल्यू कितनी है जी सात और डी की वैल्यू कितनी है इक्कीस, तो हम लिख देंगे ये कितना हो जाएगा जी पचास और बटे सात और एक सौ सैंतालीस, तो हम कह देंगे क्या अनुपात हो जाएगा जी पचास एक सौ सैंतालीस के। ठीक है, बात समझ में आई ना। ए और बी का अनुपात पांच और सात है, सी और डी का टू ए और थ्री बी है, तो हमने क्या करा, हमने ये करा जी पांच गुणा दस, क्योंकि ए की जगह कितना रख दिया पांच दूनी दस हो जाएगा और बी की जगह सात रख दिया, सात तिया इक्कीस, दस और इक्कीस आया तो पांच गुणा दस और सात गुणा इक्कीस, ए सी और बी डी के मान रखें तो पचास अनुपात एक सौ सैंतालीस आया। उसके बाद आइए जी नेक्स्ट सवाल सैंतीस। देखो तीन संख्याओं में आगे सवाल दिया, तीन संख्याओं में पहली और दूसरी संख्याओं का अनुपात आठ नौ और दूसरी व तीसरी संख्याओं का अनुपात तीन चार है, और तीनों संख्याओं का यदि हम अनुपात निकालेंगे फर्स्ट सेकंड और थर्ड, मैंने बताया था ऐसे सवालों के निकालने का अनुपात निकालने के दो तरीके होते हैं, आठ अनुपात नौ है, दूसरा जी तीन अनुपात चार, तीन अनुपात चार। अब मेरी बात ध्यान से समझना, ये कह रहा पहली और तीसरी का गुणनफल। देखो हमको बीच वाली संख्याओं को बराबर करना होता, बीच वाली संख्या को बराबर करना होता। अब ऊपर तो नौ है, नीचे तीन है, तो हम क्या करेंगे, नीचे वाली टर्म में तीन से गुणा कर देंगे, ये तो आठ ही रहेगा और ये नौ हो जाएगा और ये तीन चौक बारह हो जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब देखिए उसने कहा कि पहली और तीसरी का गुणनफल, पहली और तीसरी का गुणनफल कितना, चौबीस सौ। पहली कितनी है जी, पहली है जी आठ और तीसरी कितनी है ये, तो हम करेंगे बारह अट्ठे छियानवे और छियानवे बराबर जो करेंगे वो किसके बराबर करेंगे, चौबीस सौ के। अब देखिए चौबीस सौ के बराबर है। अब देखो पच्चीस छिक्का डेढ़ सौ, पच्चीस छिक्का डेढ़ सौ, जीरो आया, और पच्चीस नम्मा दो सौ पच्चीस और पंद्रह कितना आ जाएगा जी, दो सौ चालीस। ये इसका सीधा पच्चीस गुना, ये इसका पच्चीस गुना, जब हम एक की वैल्यू निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा, पांच। एक भाग किसके आया, पांच के बराबर। वो क्यों आया वो और देख लीजिए कि ऐसे कर सकते हैं हम इन संख्याओं को आठ एक्स, नौ एक्स, बारह एक्स। मैंने आपको बताया पहले भी, जब गुणनफल की बात आती है तो वर्गमूल निकालेंगे, और अगर तीनों संख्याओं गुणनफल की बात आए घनमूल, जैसे बारह अट्ठे छियानवे एक्स स्क्वायर हो जाएगा बराबर जी चौबीस सौ के। अब यहाँ से एक्स स्क्वायर की वैल्यू जो निकल कर आई वो पच्चीस और एक्स की वैल्यू आई पांच, ठीक है। इस तरीके से एक भाग पांच। तो अगर दूसरी संख्या बताइए, तो दूसरी संख्या कितनी है जी, नौ। जब दूसरी संख्या नौ है तो नौ बराबर कितना हो जाएगा, जब एक भाग पांच के तो नौ भाग जी पांच की गुणा नौ में कर देंगे, ये कितना आ जाएगा पैंतालीस। तो हमारा आंसर क्या है जी इसका, वो पैंतालीस हुआ, ठीक है। बात समझ में आ गई होगी। उसके बाद आइए अड़तीस सवाल। देखिए दो संख्याओं का अनुपात, अड़तीस में दो संख्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन, यदि पहली संख्या से दो घटा दिया जाए और दूसरी संख्या से दो जोड़ दिया जाए। देखो जी दो अनुपात तीन और एक अनुपात दो है, और दूसरी संख्या में दो जोड़ दिया जाए तो एक अनुपात दो अनुपात हो जाता, तो संख्याओं का योग बताइए। तो संख्याओं का योग बताना है, तो हम इसको इस तरीके से लगा देते हैं। देखिए देखो ये जो संख्याएं थी, पहले जो अनुपात था दो और तीन था, इसको हम दो एक्स और तीन एक्स ले देंगे। पहली संख्या से दो एक्स दो घटा दिया गया और दूसरी संख्या में दो जोड़ दिया गया, तो नया अनुपात कितना हो गया जी, वो एक बटे दो हो गया। अब मेरी बात समझिए आप, यहां से कितना आया जी, दो की गुणा करेंगे चार एक्स और माइनस का चार बराबर तीन एक्स प्लस का दो आया। हमने क्या करा, वज्र गुणन लगा दिया, ठीक है। अब यहां से तीन एक्स को इधर लेकर आएंगे तो एक्स बचेगा, उधर हो जाएगा छह, दो और चार छह हो गया। पूछ क्या रहा, संख्याओं का योग बताइए। तो संख्याएं प्रारंभ में कितनी थी, दो एक्स और प्लस का तीन एक्स हमने लिया था, तो संख्याएं कितनी होगी जी, पांच एक्स। तो हम कह सकते हैं पांच गुणा छह, तो ये कितना हो गया जी, पांच छंग तीस। इसका मतलब दोनों संख्याओं का जो योग हुआ वो कितना हो गया जी, तीस हो गया। ये हमारा आंसर हो। दो भी पहले संख्याओं का दो अनुपात तीन था, एक में से दो घटा दिया और दूसरे में दो जोड़ दिया, नया अनुपात एक बटे दो। हल करा, एक्स की वैल्यू छह, दोनों को जोड़ दिया तो कितना आ गया जी, तीस। उसके बाद आइए नेक्स्ट सवाल पर, उनतालीस। देखिए तीन संख्याएं एक बटे दो, दो बटे तीन, तीन बटे चार के अनुपात में यदि सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का अंतर छत्तीस, तो संख्याएं बताइए। ये कह रहा तीनों संख्याएं बताइए, तो हम क्या करेंगे, देखिए एक बटे दो ये दिया हुआ जी, एक बटे दो अनुपात दो बटे तीन अनुपात तीन बटे चार। तो सबसे पहला हमारा काम क्या है जी, इन संख्याओं का एलसीएम लेना है। यहाँ पर कितना दो, तीन और चार, यदि हम इनका एलसीएम साइड में ले तो ये कितना, इनसे कटने वाली कोई संख्या बताइए, तो बारह। अब सभी को करना, अब ये देखिए ऊपर छह की गुणा कर देंगे, तीन से कितनी बार जाएगा, चार बार, तो चार दूनी आठ। अब देखिए चार से तीन बार, तीन की गुणा ऊपर नौ हो गया, ठीक है। ये तीन संख्या आई। उसने कहा कि सबसे बड़ी संख्या सबसे छोटी संख्या का अंतर छत्तीस। अब देखो सबसे बड़ी संख्या वो होगी जिसका अनुपात सबसे ज्यादा होगा और सबसे छोटी संख्या वो जिसका अनुपात सबसे कम होगा। तो छह और नौ का अंतर कितना आया, तीन, जबकि वो कह रहा छत्तीस है। तो एक की वैल्यू कितनी आएगी, बारह। एक की वैल्यू बारह निकल कर आई। पूछ क्या रहा, तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। तो संख्याएं कैसे लेंगे जी, देखिए अब एक बराबर बारह के, जब एक बराबर बारह के हुआ तो छह की वैल्यू कितनी आ जाएगी, छह की बारह छिंग बहत्तर, आठ की वैल्यू बारह अट्ठे छियानवे हो गया, और बारह से नौ की गुणा करेंगे एक सौ आठ, ये हो गया। आपको ये भी करने का जरूरत नहीं था, तो आपको सबसे पहले ये भी करने का जरूरत नहीं था, तो आपको क्या करना था जी, सिंपल, आपको सिंपल ये करना था, जब ये अनुपात आ गया कितना जी, छह आठ नौ आ गया। अब ये देखिए कि दो संख्याएं ऐसी देखिए जिनमें छह और आठ का अनुपात है, छह का अनुपात देखो बारह छिंग बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, इसका मतलब छह सात ये नहीं होगा। यहाँ पर करेंगे बारह पंजे साठ और बारह छिंग बहत्तर पांच छह, ये नहीं होगा। बारह छिंग बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, ये भी नहीं होगा। बारह छिंग बहत्तर, बारह अट्ठे छियानवे, तो आपको सीधा ऑप्शन से ही लगा देना था, ठीक है। तो ये भी आपको करने की जरूरत नहीं थी अगर आप इस तरीके से भी करते। उसके बाद आइए जी नेक्स्ट सवाल पर, चालीस, देखिए चालीस, चालीस सवाल देखिए, देखिए चालीस में क्या है, यदि ए और बी की वार्षिक आय, यदि ए और बी की वार्षिक आय, देखिए यदि ए और बी की वार्षिक आय की बात कर रहा है जी, ए और बी की वार्षिक आय चार तीन है और उनके खर्च तीन दो के अनुपात में है, यदि प्रत्येक छह सौ की बचत करता है तो ए की आय बताइए। तो देखो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, आप समझना, तो दो चीज होती है, तीन चीज होती है, एक तो आय जी, उसके बाद जी खर्च की बात होती है, खर्च के साथ उसके बाद बचत की बात करते हैं। आप समझना ध्यान से, आय किस अनुपात में है जी, चार और तीन, खर्च जो हो रहा है जी तीन और दो के अनुपात में, और जो बचत जो हो रही है छह सौ रुपए की प्रत्येक बचत कर रहा है, छह सौ रुपये ये और छह सौ रुपये ये। अब ऐसे सवालों को किस तरीके से करेंगे, ये बहुत बेहतरीन तरीका बताएंगे आपको। देखिए आपको क्या है जी, इस तरीके से लिखा, पहले आप इसे बेसिक और समझ लीजिए। बेसिक कैसे, देखिए कि यदि आय को हम चार एक्स और तीन एक्स ले लेते, तीन एक्स ले लेते, जो बचत है यदि बचत को घटा दिया जाए, बचत को घटा दिया जाए तो खर्च का अनुपात निकल कर आएगा। जब इसको करेंगे तो ये कितना आएगा आठ एक्स, बारह सौ वज्र गुणन करेंगे नौ एक्स और ये कितना हो जाएगा चौवन सौ। तो इधर लेके जाएंगे जी, इधर लेकर चले जाएंगे, ये कितना माइनस बारह सौ और प्लस का चौवन सौ आ जाएगा, बराबर एक्स बचा, एक्स की वैल्यू कितनी आएगी जी बयालीस सौ आ गया, बयालीस सौ एक्स की वैल्यू आई। अब इसी तरीके से वो पूछेगा एक ही वार्षिक आय, तो चार एक्स है तो इसमें गुणा कर देंगे बयालीस सौ है। वो कह रहा प्रत्येक छह सौ की बचत करता तो एक ही वार्षिक आय बताइए, एक ही वार्षिक आय। देखते हैं अभी क्या पूछ रहा। देखो इस तरीके से मैं लगाता हूं। अभी देखो इन दोनों की आपको गुणा करनी है, इन दोनों की आपको गुणा करनी है और इन दोनों की इस तरीके से। देखो चार दूनी आठ और तीन की तीन में करेंगे नौ, चार दूनी आठ और नौ का अंतर जी एक, एक इधर लिखना। इसी तरीके से छह तिया अठारह, ये तीन दो करना था अनुपात, तो मैंने तीन दो यही, ठीक है, ये आ जाएगा जी तीन छिंग अठारह सौ आएगा यहाँ पर, ये मिस्टेक करा था। देखिए ये आ जाएगा अठारह सौ, ये अठारह सौ आया, अठारह सौ को ये करें, क्या करें जी अठारह सौ इधर लेके गए, अठारह सौ और बारह सौ, ये हो जाएगा अठारह सौ माइनस बारह सौ तो छह सौ आया। जब छह सौ आया निकल के तो चार एक्स की वैल्यू कितनी आएगी चौबीस सौ, ठीक है। ये तो हो गया बेसिक कंसेप्ट। तो आपको ये करना है, इस तरीके से लगाना, इन दोनों का अंतर एक। अब देखिए इन दोनों की आपस में गुणा करिए, छह तिया अठारह सौ और छह दूनी बारह सौ, अठारह सौ और बारह सौ का अंतर कितना आ जाएगा जी छह सौ, तो एक भाग किसके बराबर आया छह सौ के। वो पूछ रहा कि एक ही आय बताइए, तो एक ही आय कितनी है जी चार, तो चार बराबर हम कर देंगे चार छंग चौबीस, तो चौबीस सौ रुपये किसकी आय होगी जी, वो एक ही आय है। बात समझ में आई ना। आय खर्च और बचत इस कंडीशन में दिया जाए तो इन दोनों की गुणा और इन दोनों की गुणा, चार दूनी आठ और तीन तीन नौ, दोनों का अंतर। इसी तरीके से इन दोनों की गुणा, इन दोनों के अंदर, इन दोनों के भी अंतर के बराबर, एक भाग छह सौ के और चार भाग चौबीस सौ के। इसी तरीके से नेक्स्ट सवाल देखेंगे। देखो एक दो सवाल ऐसे ही लिए गए। यदि दो व्यक्तियों की आय, यहां पर दिया हुआ यदि दो व्यक्तियों की आय, देखो फिर वही कंडीशन है, आय दिया हुआ है, खर्च और उसके बाद बचत की बात की गई है, बचत की बात की गई है जी। देखिए अब ये कितना जी, दो व्यक्ति थे ए और बी ले लेते हैं पहले की तरह, ये जी पांच तीन, उसके बाद खर्च है जी नौ पांच, उसके बाद छब्बीस सौ बचत कर रहा जी एक तो, और दूसरा कर रहा जी अठारह सौ, ठीक। अब आपको करना क्या, सिंपल इन दोनों की गुणा करिए, पांच की जब पांच में करेंगे पच्चीस आया, और नौ की और तीन में करिए सत्ताईस आएगा, पच्चीस और सत्ताईस का अंतर जी दो, दो इधर लिखिए, ठीक। अब इन दोनों की गुणा करिए, इन दोनों की गुणा करोगे अठारह सौ की, और नौ में ज़ीरो और ज़ीरो, नौ अट्ठे बहत्तर हो गया, सात नौ एक नौ और सोलह, एक सौ बासठ हो गया, और इन दोनों की गुणा करिए छब्बीस पंजे एक सौ तीस, एक सौ तीस जब करेंगे छब्बीस पंजे एक सौ तीस, तो ये हो गया जी तेरह हजार के। तो इन दोनों का अंतर कितना आया, जीरो जीरो दो और तीन, बत्तीस सौ अंतर आया। तो ये बत्तीस सौ इधर लिखा और एक की वैल्यू निकालेंगे तो कितना आ जाएगा जी सोलह सौ, सोलह सौ आया। पूछ क्या रहा, वो पूछ रहा कि उनकी आय बताइए। तो उनकी आय देखो, एक ही आय कितनी निकल के आएगी, पांच भाग है, जब एक बराबर सोलह, सोलह पंजे अस्सी, तो आठ हजार आ जाएगा जी। और बी की आय सोलह थी अड़तालीस, तो अड़तालीस सौ आ गया, ठीक, अड़तालीस सौ आए जी इनकी आय, ठीक है, आठ हजार और अड़तालीस सौ इन दोनों की आय निकल कर आई, ठीक। अगर ये भी नहीं हो तो आय का अनुपात जो दे रखा पांच तीन दे रखा, आय का अनुपात कितना दे रखा है जी पांच तीन। जब पांच तीन की बात करेंगे, पांच और तीन है, ठीक है, तो आप ये देखिए पांच तीन का अनुपात किसमें बन रहा है, अगर ऑप्शन से भी आप लगाना चाहो, शायद दोनों में अगर दो से ज्यादा में अनुपात बना तो वो बात अलग है, यहाँ पर तो नहीं बन रहा, ठीक है। तीन से काटेंगे तो तीस और ये अठारह हो गया, और छह से पांच और तीन, मतलब दो तीनों में बन रहा। जब अगर कोई ऐसा ऑप्शन मिलता है एक में इस तरीके का ऑप्शन मतलब अनुपात बनता तो वही ठीक हो जाता, पर ऐसे कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए बयालीस, बयालीस में क्या, दो व्यक्तियों की मासिक आय, फिर इस तरीके का ही सवाल है। मासिक आय दो और तीन, जो आय जो है वो किस अनुपात में है जी, दो और तीन। खर्च दे रखा जी फिर पांच और नौ, और फिर बचत की बात की है छह सौ रुपये की बचत करता, छह सौ इधर और छह सौ इधर। अब क्या करना आपको, देखिए इन दोनों की गुणा नौ दूनी अठारह और इन दोनों की गुणा पांच तिया पंद्रह, अठारह और पंद्रह का अंतर जी तीन, तीन इधर लिखा। उसके बाद समझ रहे होगे पांच की गुणा इसमें करो छह सौ की, छह पंजे तीस, तीन हजार, तीन हजार नौ छिक्का चौवन, तीन हजार और चौवन सौ का अंतर तीन हजार जी और चौवन सौ का अंतर कितना हो जाएगा चौबीस सौ, चौबीस सौ ये हुआ, चौबीस सौ आपने यहाँ लिखा। अब एक भाग किसके बराबर हो जाएगा आठ सौ के। पूछ क्या रहा, वो पूछ रहा थी उनकी आय बताइए। तो देखो ये कितना जी दो भाग, तो एक ही जो आय हो जाएगी जब दो भाग, एक भाग बराबर आठ सौ के, तो दो भाग जी किसके सोलह सौ के बराबर, एक भाग आठ सौ के तो तीन ये हो जाएगा आठ तीन चौबीस, सोलह सौ और चौबीस सौ, सोलह सौ और चौबीस सौ ये क्या हो जाएंगे जी इनकी आय आय। बात समझ में आ रही होगी। इस तरीके के सवालों को आसानी से इस तरीके से करते रहो। उसके बाद आइए जी नेक्स्ट सवाल तैतालीस। तैतालीस में क्या जी पहली श्रेणी और दूसरी श्रेणी, पहली श्रेणी जी और दूसरी श्रेणी की के बीच का जो अनुपात है ये दे रखा, पहली श्रेणी और दूसरी श्रेणी के किरायों का अनुपात। देखो जी किराए का अनुपात दे रखा, किराया फर्स्ट और सेकंड दो श्रेणी है, इनका अनुपात कितना जी? तीन अनुपात एक। अब आगे की बात आई, पहली श्रेणी और दूसरी श्रेणी में सफर करे नहीं हुए यात्रियों की संख्या, मतलब यात्रियों का जो अनुपात है, यात्रियों का अनुपात कितना? एक अनुपात पचास। अब ये देखिए यात्रियों का अनुपात ये है, किराया ये है, तो यदि एक विशेष दिन में तेरह सौ पच्चीस का कुल किराया मिला तो यहाँ पर किराया निकालेंगे जी, किराया किस आधार पर लेंगे? देखिए यदि हम ये मान के चलें कि एक व्यक्ति था, मतलब तीन तीन रुपए किराया था, ये किराया का अनुपात है, तो हम ले लेंगे तीन रुपए एक रुपए। यदि यात्री एक था और तीन रुपए किराया था, इन दोनों की आपस में गुणा कर लीजिए तो कितना आ जाएगा जी? तीन रुपए प्लस इसी तरीके से इन दोनों गुणा तो पचास रुपए ये कुल मिलाकर एक दिन में तिरपन रुपए मिले, जबकि वहां पर सवाल में कितना क्या आ गया? तेरह सौ पच्चीस रुपए मिले। अब मेरी बात समझिए, पंद्रह ती पैंतालीस नहीं, लास्ट में पांच होना चाहिए, पच्चीस ती पिछहत्तर पांच, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और सात एक सौ बत्तीस, तो ये इसका पच्चीस गुना सीधा, ठीक, इसका ये पच्चीस गुना आया। अब पूछ क्या रहा, वो कह रहा था दूसरी श्रेणी में वसूल किए गए कुल किराया, दूसरी श्रेणी में वसूल किया गया कुल कितना किराया था? पचास, जब एक बराबर पच्चीस के तो पचास बराबर पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, तो हम कह देंगे जी बारह सौ पचास रुपए दूसरी श्रेणी से आया। बारह सौ पचास रुपए किससे आया जी? दूसरी श्रेणी से धनराशि मिली, ठीक है। उसके बाद आइए नेक्स्ट सवाल कौन सा, चौवालीस, चौवालीस देखिए कुल पांच सौ चार, कुल पांच सौ चार, कुल पांच सौ चार छात्रों में लड़कों व लड़कियों का अनुपात तेरह ग्यारह है। देखो जी बॉयज और गर्ल्स का जो अनुपात है तेरह ग्यारह है, तीन लड़कियां और आ जाएं तो नया अनुपात पूछ रहा। अब यहां से दोनों का योग करेंगे तो ये हो जाएगा चौबीस और वो कह रहा पांच सौ चार। अब देखिए चौबीस दूनी अड़तालीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, चौबीस एकम चौबीस, ये कितना आया? एक बराबर इक्कीस के आया। यदि हम लड़कियों की संख्या की बात करें कि भाई लड़कियों बॉयजों की संख्या की बात करें और गर्ल्स, देखो अनुपात की बात कर रहा, तो हम क्या करेंगे जी, जब बॉयज की बात आए कि तेरह है तो तेरह एकम तेरह, एक तेरह दूनी छब्बीस और एक सत्ताईस, दो सौ तिहत्तर ही आया जी। और लड़कियों की संख्या बात करेंगे एक और ये हो गया दो सौ इकतीस। अब वो कह रहा तीन लड़कियां और आ जाती हैं, जो लड़कियां आई उनको ऐड कर लिया, उनको ऐड कर लिया, तीन लड़कियां और आ गई जी, ये हो गया दो सौ चौंतीस और यहाँ पर कितना जी दो सौ तिहत्तर ही, ये है जी दो सौ तिहत्तर। इन दोनों का अनुपात लेना। अब इन दोनों का अनुपात जब हम लेंगे तो किस तरीके से लेंगे जी, देखो कितने से कट सकते हैं ये, तीन से कटना चाहिए। देखो तीन से नौ बार, तीन से एक बार, तीन से सात बार, तीन से आठ बार। अब तेरह से काटेंगे, तेरह सत्ते इक्यानवे और तेरह छिंग अठहत्तर, तो ये कितना आया जी, सात अनुपात छह हो गया हमारा नया अनुपात। ठीक, उसके बाद आइए नेक्स्ट सवाल पैंतालीस। एक पार्टी में महिला और पुरुषों का अनुपात, देखिए उसने कहा कि एक पार्टी में महिला और पुरुष, महिला और पुरुष की बात की, महिला और पुरुष, महिला और पुरुष का जो अनुपात है तीन अनुपात दो है। ठीक, यदि बीस और पुरुष आ जाते हैं तो दो अनुपात तीन हो जाता, बीस और पुरुष हो जाते हैं तो दो अनुपात तीन हो जाता जी नया अनुपात दो अनुपात तीन। ये कह रहा तो महिलाओं की संख्या ज्ञात करें, महिलाओं की संख्या ज्ञात करें। अब मेरी बात समझिए आप, पार्टी में महिलाओं पुरुषों की यदि 20 पुरुष आ जाते हैं, 20 पुरुष आ रहे हैं, जब 20 पुरुष आ रहे हैं तो महिलाएं जो पहले थी वो रहेंगी, तो महिलाओं को आप बराबर कर लीजिए। क्यों बराबर कर लीजिए? क्योंकि महिलाओं की संख्या तो जो पहले रही होगी वो अब भी रही होगी, क्योंकि पुरुषों की संख्या बढ़ रही है। तो इनको बराबर कैसे करेंगे जी, इस वाले दो की गुणा तो ऊपर कर लेंगे और इस वाले तीन की गुणा नीचे कर लेंगे। अब कुल मिलाकर आया कितना जी, दो की गुणा इसमें करिए छह, और ये हो गया जी चार, और ये हो गया जी छह, और ये नौ, ये हो गया जी महिला और ये हो गया जी पुरुष। अब देखिए तो कितना पांच भाग बढ़े जी, कौन, पुरुष के पांच भाग बढ़े, पर वो कह रहा है कि बीस पुरुष और बढ़ जाते हैं तो पांच बराबर बीस के, तो एक का मान क्या करेंगे जी, चार के बराबर। वो पूछ क्या रहा महिलाओं की संख्या बताइए, तो महिलाएं कितनी है जी, छह, तो छह भाग किसके कर देंगे जी, चौबीस के बराबर, छह भाग चौबीस के बराबर कर देंगे, तो महिलाओं की संख्या जो है वो चौबीस है। एक बात और, जब नया अनुपात निकल आता है तो हमारा पुराने अनुपात से जी कोई मतलब नहीं होता। ठीक है, जब नया अनुपात निकल आता हमारे पुराने अनुपात से कोई मतलब नहीं होता। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर आइए, देखिए छियालीस, आज इतने ही सवाल लिए गए थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस तक हो चुके हैं, आगे के सवाल नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। ठीक है, और आप हमारे साथ लगातार जुड़े रहिए, आप धीरे धीरे आपको डेली क्लास मिलती जा रही है। शाम के टाइम में जो बच्चे कंसेप्ट वाइज मतलब टॉपिक वाइज जो पढ़ना चाह रहे हैं वो शाम के बैचों को ज्वाइन करिए और उन्हीं के आधार पर प्रैक्टिस सुबह के बैच में Delhi police को टारगेट करते हुए चलाई जा रही है क्लासें। Delhi police और UP POLICE दोनों को टारगेट किया जा रहा और उसमें उन सवालों को किया जा रहा जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं और मतलब किस तरीके के एग्जामिनर सवाल पूछ सकता है या किस मतलब उसके हिसाब से किस तरीके के और पूछे जा सकते हैं, मतलब संभावित सवाल भी उसमें लिए जा रहे हैं। ठीक है, तो उन उस क्लास को भी आप ज्वाइन करिए। यहाँ पर शाम के टाइम टॉपिक वाइज और सुबह को प्रैक्टिस करिए, लगे रहिए हमारे साथ, तो आप कुछ दिनों में देखोगे कि आपको मानी बहुत तैयारी बेहतर तरीके से चल रही होगी जब आप और भी प्रैक्टिस सेट लगाओगे मार्केट से लेके। ठीक है, तो अपनी बातों को हम यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।